साथियों नमस्कार। आज की जो परिचर्चा का विषय है वो बहुत ही मार्मिक और संवेदनशील है। एक पूज्य माँ की अनंत विश्वव्यापी यात्रा, जो चलते चलते आज प्रकृति के मूल पंच तत्व में विलीन हो गई और वो जाते जाते शतायु जीवन व्यतीत करते हुए 5 दिसंबर 2022 को पूरे विश्व में लोकतंत्र को जिंदा, अमर और मजबूत कर गई और 100 वर्ष की शतायु अवस्था के बाद शायद दुनिया की वो पहली ऐसी नागरिक होंगी जिन्होंने लोकतंत्र के ऊपर मतदान दिया, जिनका सुयोग्य बेटा आज महान भारत के प्रधानमंत्री हैं तथा वर्तमान समय में जी ट्वेंटी दुनिया के सबसे सशक्त संगठन के अध्यक्ष हैं। वर्तमान समय में ऐसे सुयोग्य पुत्र की पूज्य मातेश्वरी जी, ऐसी पूज्य माँ की आज अंतिम विदाई हो रही है, अंतिम यात्रा हो रही है और वो भी उनके प्रिय सपूत माननीय श्री नरेंद्र दामोदर भाई मोदी जी अपने कंधों पर उनके पार्थिव शरीर को अंतिम यात्रा के लिए शोकाकुल वातावरण में, परंतु उनके आशीर्वाद से, उनके अनुकंपा से, उनकी कृपा से एक अनंत यात्रा को प्रकृति के मूल तत्व में पहुंचाने के लिए तथा ईश्वरवास, स्वर्गवास के लिए कृतसंकल्पित हैं और पारंपरिक भारतीय सनातन पद्धति के अनुसार उनकी अंतिम क्रिया के लिए वह तथा उनके सभी परिवारी सदस्यगण मौजूद हैं। ईश्वर परमपिता से प्रार्थना है कि उनकी आत्मा को शांति प्रदान करें और साथ में वैकुंठ धाम का पावन स्थान में पावन स्थान प्रदान करें। जिस तरह से इस ब्रह्मांड में, इस लोक में एक सर्वशक्तिमान ईश्वर है, ईश्वर को तो हमने और आपने नहीं देखा, लेकिन अगर ईश्वर के ही कोई प्रतिरूप है तो उसका प्रतिरूपण है पूज्य माँ का आशीर्वाद। हम श्री माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के जीवन काल के पीछे के दिनों में लौटते हैं और वर्ष 2002 में जब उन्होंने राजनीतिक यात्रा अपनी प्रारंभ की थी, उस समय ही मातृ स्वरूप माता जी ने आशीर्वाद दिया कि अभी इस पुत्र की यात्रा प्रारंभ हुई है। यह एक दिन भारत के प्रधानमंत्री जी के पद पर अवश्य पहुंचेगा। वह पूज्य माता जी का आशीर्वाद दिनांक 26 मई 2014 को साकार हुआ और पूरी दुनिया ने देखा और श्री रामचरितमानस की वह चौपाई साकार हो गई, मात पिता गुरु प्रभु के वाणी, विनय विचार करहि शुभ जानी। ये सपना साकार हुआ 26 मई 2014 को। आज पूरे आठ वर्ष हो गए हैं। माननीय मोदी जी के जीवन रथ यात्रा में आठ का बहुत बड़ा महत्व है। पूज्य माता जी श्रीमती हीरा बेन भाई मोदी जी का जन्म 18 जून 1922 को मेहसाना स्थान पर हुआ था। 18 जून को माननीय प्रधानमंत्री जी अपने माँ के जन्मदिन पर उनके पास गए थे और बहुत ही मार्मिक ट्वीट किया था। वो ट्वीट शायद आज मातृ रूप के महत्व को पूरी दुनिया में बताने के लिए शायद अजर और अमर हो गया है। माननीय प्रधानमंत्री जी के संबोधन में बड़ी निर्मलता और सरलता थी और उन्होंने यह पूरे सभी को आभास कराया था कि माँ माँ तो सभी के लिए वही महत्व और स्थान रखती हैं जो हमारे लिए। माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने अपनी पूज्य माँ की इच्छा की पूर्ति के लिए एक मई 2016 को प्रधानमंत्री आवास में गुजरात से बुलाया था। माननीय मोदी जी की माँ अपने छोटे बेटे पंकज मोदी जी के परिवार के साथ रहा करती थीं। एक बार जब प्रधानमंत्री जी उनके जन्मदिन पर गए 2016 में, तब उन्होंने इच्छा ज़ाहिर की कि हमको प्रधानमंत्री आवास देखना है। माननीय प्रधानमंत्री जी ने अपनी माँ को प्रधानमंत्री आवास seven R C R Delhi में बुलाया और वहाँ पर वो रुकी। पूरे प्रांगण का मोदी जी ने व्हील चेयर से उनको भ्रमण कराया, एक पुत्र के रूप में, एक सुयोग्य पुत्र के रूप में। और जब उनकी प्रतिक्रिया पूछी तो उन्होंने कहा कि जो सबसे अच्छा बगीचा है, जहाँ प्रकृति का अनुपम छटा है, हमें वो स्थान सबसे प्रिय और सबसे आनंददायक पूरे प्रधानमंत्री आवास में लगा। मैं मैं प्रतिदिन वहाँ अवश्य भ्रमण किया करूँगी।
प्रधानमंत्री आवास नई दिल्ली में जब तक वह आवास में रुकी, वह प्रतिदिन उस बगीचे में जो लॉन के रूप में है, वहाँ भ्रमण करती थीं और माननीय प्रधानमंत्री जी पूरा समय देकर अपनी माँ की सेवा करते हुए, अनन्य सेवा करते हुए, अनन्य भक्ति रखते हुए उनको प्रतिदिन भ्रमण कराया करते थे। प्रधानमंत्री जी ने मोरों को बहुत ही नज़दीक से एक तरह से उनको पाल रखा है, उनको दुलार देते हैं, उनका आनंद उनकी माँ असीम रूप से उठाया करती थी। उनको प्रकृति से पूरे जीवन अटूट संबंध था। बीमार होने से पहले भी प्रातः वो माँ तुलसी जी की सेवा ज़रूर किया करती थीं और बीमार होने के एक दिन पहले तक वह सौ वर्ष की अपनी शतायु जीवन में प्रतिदिन की भांति पूजा उन्होंने आखिरी बार की थी। इस तरह उनका पूरा जीवन प्रकृति तत्व से मौजूद रहा। प्रधानमंत्री आवास में माननीय प्रधानमंत्री जी के साथ जो माता जी ने प्रकृति के साथ फोटोग्राफ मैं उपलब्ध करा रहा हूँ, जो समय व्यतीत किया, वो कितना आनंददायक है। और साथ में 5 दिसंबर 2022 को जो आखिरी बार उन्होंने लोकतंत्र का मतदान विधानसभा चुनाव गुजरात में किया, उसमें उनका चेहरा कितना आनंदित और खिला हुआ है, वो शायद पूरी दुनिया के लिए महान प्रेरणा स्रोत और मोटिवेशन होगा कि अपने अधिकार और अपने कर्तव्य का पूरे जीवन पालन करिए। ये सबसे बड़ी प्रेरणा है और शायद यही प्रेरणा का सबसे बड़ा मोटिवेशन माननीय प्रधानमंत्री जी के व्यक्तित्व में परिलक्षित होता है। वह मातृ रूप में अपना व अपने परिवार का काम स्वयं किया करती थीं, ऐसा सभी लोग, वहाँ के स्थानीय लोग, परिवार के लोग और मीडिया सभी लोग बताते हैं। यह मौका नहीं मिल पाया, मैं उनके दर्शन नहीं कर पाया, इसका अफसोस है। लेकिन टीवी या मोबाइल आदि पर मैंने हमेशा उनको बहुत ही चेतन और जागृति अवस्था में पाया। शायद वो पूरे भारत को, पूरे विश्व के सभी नागरिकों को उस चेतन और जागृति की, मोटिवेशन की प्रेरणा देना ही चाह रही थीं। और वही अंतिम यात्रा में भी आप उनके चेहरे से और उनके पार्थिव शरीर से भी यही प्रेरणा लेंगे। शांत असीम आनंद, शांत असीम आनंद के साथ अंतिम यात्रा और अंतिम क्रिया को क्रियात्मक रूप से पूर्ण किया गया। मातृ रूप में वो हमेशा हमेशा के लिए जीवांत रहेंगी, अमर रहेंगी, अखंड रहेंगी और देदीप्यमान इस संपूर्ण विश्व में रहेंगी। अंत में ओम शांति ओम शांति ओम शांति, जय हिंद जय हिंद।